So hi everyone, welcome to the video. तो इस वक्त मार्केट में दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं कि क्या इस पॉइंट ऑफ टाइम से इंडियन मार्केट्स और फर्दर रैली दिखाएंगे, एंड if yes तो ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं जो कि इन्वेस्टमेंट पर्पज से इस वक्त सबसे ज़्यादा सूटेबल रहेंगे। सो, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच स्टॉक्स के बारे में बताऊंगा जो कि मेरे अकॉर्डिंग एक रीजनेबल वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहे हैं एंड इनमें एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। एंड डिस्क्लेमर, ये कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है, ये सारी चीज़ें मैं आपको फैक्ट्स और डेटा के अकॉर्डिंग प्रेजेंट करूंगा और जो भी आप इन्वेस्टमेंट डिसीजन लें उससे पहले प्लीज़ अपना होमवर्क जरूर कर लीजिएगा। अब सबसे पहले हम यही देख लेते हैं कि क्या इंडियन मार्केट्स यहाँ से और ऊपर जाके अपना एक नया ऑल टाइम हाई बना सकते हैं या नहीं। तो उसके लिए मैं आपको निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पैटर्न पर लेकर चलता हूँ जो कि इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज को डिनोट करता है। तो as you can see, March में निफ्टी फिफ्टी ने एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन किया जो कि ये दिखाता है कि मार्केट में हमें एक स्ट्रॉन्ग रिवर्सल देखने को मिल सकता है। बट फिर भी क्योंकि इंडियन मार्केट्स में काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन चल रहा है, हम चीज़ों को एक macro economic point of view से देखते हैं। तो अगर आप ये देखोगे कि पिछले एक से डेढ़ सालों में जब मार्केट ने परफॉर्म नहीं किया तो इसके पीछे का मेन रीज़न क्या है, दो मेन रीज़न निकल के आएंगे। पहला है मार्केट में ओवरऑल वर्ल्ड मार्केट्स में बढ़ता हुआ इन्फ्लेशन, जिसकी वजह से इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जा रहे हैं, और सेकंड है इंडियन मार्केट्स में एफ I Is यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की ह्यूज सेलिंग। अब अगर आपने सबसे पहला फैक्टर यानी इन्फ्लेशन को देखेंगे तो राइट now US का करंट इन्फ्लेशन रेट अराउंड फाइव परसेंट का है, जो कि नाइन पॉइंट टू का पीक बना के वहां से एक डाउनवर्ड ट्रेंड में है। अब मुझे क्यों लगता है कि यहाँ से यूएस में और फर्दर इंटरेस्ट रेट हाइक नहीं होंगे, और अगर होते भी हैं केवल एक interest rate hike point two five basis point का ही हो सकता है। It's because recently US का एक और बहुत बड़ा बैंक जिसका नाम था फर्स्ट रिपब्लिक बैंक, वो कोलैप्स हो गया, और इसके कोलैप्स के पीछे का रीजन भी ये सडन रेट हाइक्स ही थे। बट ये एक क्लियर सिग्नल था यूएस के सेंट्रल बैंक्स को कि अगर यहाँ से इंटरेस्ट रेट को और ज़्यादा हाइक किया गया तो उनके और भी सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक्स कोलैप्स कर सकते हैं, जो कि यूएस की इकोनॉमी अफोर्ड नहीं कर सकती। और वहीं पर अगर आप इंडिया की सिचुएशन को देखोगे तो रिसेंटली आरबीआई की मीटिंग में आरबीआई ने जो इंटरेस्ट रेट थे उनको सेम ही रखा, जो कि क्लियरली डिनोट करता है कि इंडिया में जो इन्फ्लेशन है वो वेल अंडर कंट्रोल्ड है। अब हम अगर अपने सेकंड फैक्टर जो कि एफ I S की सेलिंग उस पर नजर डालें तो अप्रैल के मंथ में इंडियन मार्केट्स में F I S net buyers बन के आए हैं, जहां पर उन्होंने five thousand seven hundred and eleven crore की नेट बाइंग की है। और अगर आप यहीं मार्च का डेटा भी देखोगे तो उन्होंने टोटल टू थाउजेंड करोड़ के अप्रॉक्स की नेट बाइंग की है। And let me tell you, two consecutive month F I Is ने जो नेट बाइंग की है, इससे पहले मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एफ I Is ने टू कॉन्जिक्यूटिव मंथ में नेट बाइंग की थी, जो कि साफ दिखा रहा है कि इंडियन मार्केट्स में एफ I Is को भी कॉन्फिडेंस आ रहा है कि इंडियन मार्केट्स बॉटम आउट हो चुके हैं, यहाँ से हमें एक रैली देखने को मिल सकती है। और इसकी भी पॉसिबिलिटी काफी ज्यादा है कि शायद नेक्स्ट Bull Run की स्टार्टिंग ऑलरेडी हो चुकी है और हम उसकी स्टार्टिंग फेज में हैं। And let me tell you, ये जो Bull Run है वो टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो Bull Run था जिसकी वजह से majority of the new investor market में आए थे, उससे काफी अलग होगा, because वहां पर मार्केट्स काफी सडनली फॉल हुए थे और वहां से हमें एक शार्प रिकवरी देखने को मिली थी। बट इस केस में आपको जो Bull Run मिलेगा वो एक लैडर फॉर्म में मिलेगा, जहां पर मार्केट्स ऊपर तो जाएंगे पर धीरे धीरे इन बीच बीच में एक बार कंसोलिडेशन करके थोड़ा नीचे भी आएंगे, बट ओवरऑल अगर आप लॉन्ग टर्म में मूवमेंट देखोगे तो मार्केट का ऊपर ही होगा। अब क्या मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि मार्केट्स यहाँ से एक Bull Run दिखाएंगे? नहीं, मैं कोई नहीं होता जो मार्केट्स को टाइम करके उसको प्रिडिक्ट कर पाऊँ। And let me tell you, मैं आपको भी करने का सजेस्ट नहीं करूंगा, बट इंडिया मार्केट्स में जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि वो एक परफेक्ट टाइम का वेट करते रहते हैं कि यार जब मुझे टेक्निकल चार्ट्स पे और मार्केट्स में ये कंफर्मेशन मिल जाएगा कि यार Bull Run स्टार्ट हो गया है तभी मैं स्टॉक में एंटर करूंगा। और मैं आपको बता दूं ऐसा करने पे ज़्यादातर जो इन्वेस्टर्स हैं वो अपनी इनिशियल रैली का काफ़ी बड़ा जो पोर्शन है वो मिस कर देते हैं और हमें ऐसा नहीं करना। So coming to our first company, company का नाम है SBI card and payment services. ये कंपनी एक सब्सिडरी है ऑफ एसबीआई बैंक जो कि क्रेडिट कार्ड के बिजनेस में वर्क करती है। ये कंपनी अपना आईपीओ मार्च 2020 में लेके आई थी, वहां से लेके अभी तक कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को नेगेटिव 25% के रिटर्न दिए। अब अगर हमने कंपनी के शेयर प्राइस के फॉल होने के पीछे का रीजन जानने की कोशिश करें तो लुकिंग इनटू their numbers, इनका जो आरओई है वो डिसेंट है जो कि 25% से ऊपर का है। कंपनी का जो पी रेशियो है वो भी ओके है 32% के अराउंड। पर अगर आप कंपनी के मेजर फॉल के पीछे का रीजन जानने की कोशिश करोगे तो लुकिंग टू their revenue वो तो कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, पर अगर आप इनके फाइनेंशियल रिजल्ट्स को देखोगे तो सितंबर के क्वार्टर और दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी का जो रेवेन्यू है और प्रॉफिट है वो फॉल हुआ है। और उसके पीछे का रीजन है ओवरऑल वर्ल्ड में इंक्रीजिंग इन्फ्लेशन और उसकी वजह से जो यूएस वगैरह में जॉब्स कट हो रहे हैं। अब इन कंपनी का जो मेजोरिटी ऑफ द बिजनेस है उसमें से 83% सैलरीड क्लास इंडिविजुअल से आता है और जब सैलरी क्लास के इंडिविजुअल्स के जो जॉब्स हैं वो कट होंगी और इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है जो इनका स्पेंडिंग रेट है वो भी कम होगा, जिसका इंपैक्ट हमें कंपनी के नंबर्स में देखने को मिल रहा है। अब अगर आप इसके अलावा कंपनी के अगर आप नेट कैश फ्लोज को देखोगे तो वो डिसेंट है, आरओई इंक्रीजिंग फॉर्मेट में है। पर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है इनका share holding pattern. F I Is ने जैसा कि हमें पता है पिछले एक से डेढ़ सालों में इंडियन मार्केट्स में काफ़ी ह्यूज सेलिंग की है, तो इसमें भी एफ I Is ने अपना जो स्टेक है वो कट किया है। और पर डी I Is अगर आप दूसरी तरफ देखोगे तो उन्होंने अपना स्टेक कंपनी में बढ़ाया है। पर दूसरी तरफ अगर आप एक इंटरेस्टिंग पॉइंट को देखोगे तो अगर आप कंपनी में पब्लिक की शेयर होल्डिंग देखो तो इधर आप देख पा रहे होगे जो एक शेयर होल्डिंग कभी एक टाइम पे 25% के अराउंड हुआ करती थी in the starting phase of the IPO, आज वो कंटिन्यूस बेसिस पे गिर के 5% के अराउंड हो गई है। इसके पीछे का मेन रीजन यही है कि भले ही रिटेल इन्वेस्टर ये कहें कि मैं लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूँ, बट एक्चुअल में अगर वो स्टॉक एक से डेढ़ साल रिटर्न नहीं करता है तो ऐसे में हम अपना पेशेंस लूज कर देते हैं और उस स्टॉक को सेल करके मार्केट में फिर से कोई नया मल्टीबैगर ढूंढने निकल जाते हैं। और इसके पीछे का मेन रीजन ये है कि जब हम किसी स्टॉक में एंटर होते हैं तो हमें इसके पीछे का लॉजिक ही नहीं समझ में आता। इस स्टॉक के केस में अगर आपको सिंपल लॉजिक बताऊं तो राइट नाउ इंडिया वर्ल्ड के one of the youngest countries में से एक है, जिसमें 60% से भी ज़्यादा population below the age of 28 है। यंगर पॉपुलेशन हमें पता है ओल्डर पॉपुलेशन से ज़्यादा यूज़ करती है क्रेडिट कार्ड्स वगैरह का, और जैसे जैसे ये यंगर पॉपुलेशन और भी आगे आएगी, इनकी जॉब्स लगेगी, ये कमाना शुरू करेंगे, तो ये स्पेंडिंग रेट है वो और बढ़ेगा। और जो ऑलरेडी पॉपुलेशन है उसकी भी जब स्पेंडिंग पावर बढ़ेगी with the increase of their salary, उससे भी एसबीआई कार्ड का जो बिजनेस है उसको डायरेक्टली फायदा होगा। Coming to our next company, ये कंपनी काफी कंट्रोवर्शियल ग्रुप से बिलोंग करती है। कंपनी का नाम है अडानी पोर्ट्स। कंपनी का करंट शेयर प्राइस अराउंड 682 रुपीज़ का है। और अगर मैं बात करूं कंपनी के शेयर प्राइस के फॉल की, तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद ये कंपनी का शेयर प्राइस लगभग 25% फॉल हुआ है अपने टॉप से, जो कि अराउंड 852 रुपीज़ के अराउंड था। अब इस कंपनी पे मैंने ऑलरेडी भी एक वीडियो बनाया था जब कंपनी का शेयर प्राइस अराउंड 620 रुपीज़ के अराउंड था, तब भी मैंने आपको बताया था कि ये कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल है।
अब आप में से कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार हिंडनबर्ग ने इन पर जो एलिगेशंस लगाए थे उनमें से कई सारे एलिगेशन इन लोगों ने अभी रॉन्ग प्रूव नहीं करे, फिर हम इनकी शेयर्स पे कैसे ट्रस्ट कर सकते हैं। तो let me tell you, Hindenburg ने इन पर जो भी एलिगेशंस लगाए थे वो मोस्टली इनकी कई सारी other companies like Adani transmission, Adani total gas पे थे, जहां पर इनकी जो कंपनीज को काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड और मैनिपुलेटेड बताया गया था। बट वहीं पर अगर आप अडानी पोर्ट्स का केस देखोगे तो उन्होंने अडानी पोर्ट्स को कोई भी क्वेश्चन नहीं किया था। एंड इसी का रीजन है जो इनकी बाकी सारी कंपनीज थी जिन पे एलिगेशंस थे उनका प्राइस 70 से लेकर 80% तक फॉल हुआ, वहीं अडानी का शेयर प्राइस अपने टॉप से केवल 25% फॉल हुआ, और वो भी because of the sentiments in the other stocks. अगर मैं आपको इनके बिजनेस के कुछ नंबर्स के बारे में बताऊं तो इनका करंट पी रेशियो अराउंड 28 का है, जो कि इतनी बड़ी मोनोपोली के लिए रीजनेबल वैल्यूएशन है। बात करें इनकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन तो उनमें भी कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही। अगर आप बात करो इनकी सेल्स वगैरह की तो वो भी इनलाइन है, नेट प्रॉफिट भी इनलाइन है। और बात करोगे अगर इनकी आरओई की तो लगातार अगर आप इनके 10 साल के आरओई को भी देखोगे तो वो कंसिस्टेंटली 15% से ऊपर ही रहा है। अब मैं आपको अडानी पोर्ट्स को लेकर कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़ बताता हूँ। तो जैसा कि आपको पता है कि अडानी ग्रुप के ऊपर जब हिंडनबर्ग की एलिगेशंस आई तो इनके साथ साथ वर्ल्ड की बड़ी बड़ी रिसर्च फर्म और बैंक्स ने भी अडानी के ग्रुप ऑफ शेयर्स को डाउनग्रेड करा और ये बोला कि अब इनके शेयर्स को कोलेटरल रख के हम लोग इनको और लोन नहीं देंगे बिकॉज इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा एलिगेशंस लग चुके हैं। और ओवरऑल मार्केट्स में अडानी ग्रुप को लेकर एक नेगेटिव सेंटीमेंट बनाया गया। पर राइट नाउ अगर आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो पिछले कुछ क्वार्टर्स में अडानी ग्रुप के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने थोड़ी सी अपनी रिड्यूस की थी शेयर होल्डिंग बिकॉज उन्हें काफ़ी ज़्यादा लोन रिपेमेंट करना था। पर अगर आप ये देखोगे कि इन जो शेयर होल्डिंग को बेचा गया इन्हें को खरीदा किसने, तो वहीं एफ आई आईज ने अपनी शेयर होल्डिंग पिछले कुछ क्वार्टर में 4% से बढ़ाई है। और इतना बड़ा शेयर होल्डिंग बढ़ाने का सीधा सा रीजन यही है because in foreign institutional investors को भी पता है कि अडानी पोर्ट्स एक ऐसा बिजनेस है जो कि लेजिट है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से और काफ़ी ज़्यादा फंडामेंटली वेल परफॉर्म कर रहा है। और ये चीज़ हमें एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव से इसलिए बताई गई कि एज अ पब्लिक और एज अ रिटेल इन्वेस्टर हम ज़्यादा से ज़्यादा अडानी को लेकर एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना के अपने शेयर होल्डिंग को बेचें और ये जो एफ आई आईज है ये अपनी शेयर होल्डिंग को बढ़ा के आगे चल के अडानी ग्रुप ऑफ शेयर्स में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सेदारी ले पाए। अब before jumping to our next company मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए if you haven't, so that ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लीज बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। So our next company name is Prince Pipe, जो कि एक पीवीसी पाइप बनाने के बिजनेस में वर्क करती है। ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट के केवल और केवल 6600 करोड़ का है। अब अगर मैं आपको कंपनी के करंट शेयर प्राइस के बारे में बताऊं तो वो अराउंड 591 रुपीज़ का और ये अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 34% डाउन है। अब ये इसने बनाया था नवंबर 2021 में, जो कि ये भी दिखाता है कि कंपनी में स्टॉक प्राइस के करेक्शन के साथ साथ ये काफ़ी बड़ा टाइम करेक्शन भी आ चुका है। अब अगर मैं इसके स्टॉक प्राइस के इतने गिरने के पीछे का रीजन बताऊं तो कंपनी के पास सबसे इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है for the manufacturing of their product, वो है क्रूड ऑयल। अब जैसा कि ये पता है लास्ट ईयर मार्च के बाद जब रशिया यूक्रेन वॉर हुए तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो क्रूड ऑयल है उनके prices with in a month काफ़ी तेजी से बढ़े और डबल डबल हो गए। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे कंपनी को यही क्रूड ऑयल जो लगभग डबल हो गया था इन प्राइस, इसको उसी प्राइस पे खरीद के अपनी इन्वेंट्री में स्टोर करना पड़ा। इट्स बिकॉज कंपनी को ये डर था कि कहीं से ये जो प्राइसेस है यहाँ से और ज़्यादा ना बढ़ जाए। अब क्योंकि ये जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस थे वो इतने ज़्यादा बढ़ गए, कंपनी के जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन थे वो स्टीपली डिक्लाइन हुए, जिसका आप इंपैक्ट कंपनी के नंबर्स में भी देख सकते हो। और यहीं अगर आप इनके नंबर्स को देखोगे तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मार्च के क्वार्टर के बाद जून और सितंबर के क्वार्टर में कंपनी के operating profit margin sharply decline होते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पर एक क्वार्टर में ये नेगेटिव में भी गए हैं। और ये जो प्रॉब्लम थी ये इंडस्ट्री वाइज थी, जो भी कंपनीज पीवीसी पाइप बनाने के बिजनेस में वर्क करती थी। अब अगर मैं आपको इस शार्प डिक्लाइन के बाद भी कंपनी के ओवरऑल 5 ईयर्स के आरओई डेटा को बताऊं तो उन्होंने फिर भी इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद 20% से ऊपर का आरओई मेंटेन किया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वहीं अगर आप कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि लास्ट दो क्वार्टर में कंपनी में एफ I Is, इसके साथ साथ डी I Is ने भी अपनी जो होल्डिंग है वो बढ़ाई है और एज यूजुअल जैसा हमेशा देखते हैं पब्लिक ने लगातार बेसिस पे अपनी जो होल्डिंग है कंपनी में कम की है। और रिसेंटली बजट 2023 में गवर्नमेंट ने इंफ्रास्ट्रक्चर पे काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है, जहां पर इनकी कई सारी पॉलिसीज लाइक घर घर जल जैसी योजना में प्रिंस पाइप का एक बहुत बड़ा रोल आएगा, जहां पर कंपनी के लिए ग्रोथ का एक बहुत ही बड़ा पोटेंशियल ओपन हो जाता है। अब हम आते हैं अपनी अगली कंपनी पे, जो कि काफ़ी स्पेशल कंपनी है, जो कि ऑटोमोटिव टेक्नोलॉजी बिजनेस में वर्क करती है, जहां पर ये EV transition motors, different assemblies, gears और ऑटो एंसिलरीज को बनाते हैं। इस कंपनी का जो आईपीओ है वो भी रिसेंटली 2021 में भी आया था, जहां पर इसके जो आईपीओ है उसको ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला था, पर फिर भी आईपीओ के आने के 6 मंथ बाद ही इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को लगभग 180% के रिटर्न दिए थे और ये जो रिटर्न्स थे ये 6 मंथ के टाइम पीरियड में ही आए थे। इस वजह से जो कंपनी का शेयर प्राइस था वो काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो गया था, जहां से कंपनी के जो शेयर है उसमें फॉल देखा गया। बट अगर आप इनके शेयर के फॉल होने के मेन रीजन को समझोगे तो सबसे पहला रीजन था ओवरऑल वर्ल्ड इकोनॉमी में चल रहा स्लो डाउन। It's because अगर आप इनके बिजनेस का ब्रेकडाउन देखोगे तो इनके बिजनेस का 22% जो बिजनेस है वो यूरोप से आता है, 18% चाइना से आता है, 33% नॉर्थ अमेरिका से आता है और रिमेनिंग केवल 26% इंडिया से आता है। इस वजह से इसकी जो डिपेंडेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा है बाहर की कंट्रीज़ में। और जैसा कि हमें पता है कि जहाँ बाहर की कंट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमी और रिसेशन को लेकर बातें हो रही हैं, इससे जो मेजर इंपैक्ट है कंपनी के बिजनेस में पड़ा है। इसके अलावा एक और बड़ा रीज़न फॉल का ये भी है कि कुछ महीनों पहले इनके one of the biggest investor जो कि ब्लैक रॉक थे, उन्होंने कंपनी में अपना 13.6% का स्टेक बेचा है, जो कि पहले उनका 34% का हुआ करता था। अब आप पूछोगे कि यार कंपनी में क्या कुछ गड़बड़ है कि जो इतने बड़े स्टेक को सेल किया गया, तो नहीं, कंपनी में ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। ब्लैक रॉक जैसी कंपनी किसी भी कंपनी में स्टेक इसीलिए लेती है क्योंकि वो उससे प्रॉफिट कमाना चाहती है, और जब वो एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेती है तो हर एक कंपनी अपना जो प्रॉफिट है उसको बुक करती है कुछ हद तक, जो कि इस कंपनी ने भी किया। अब अगर आप कंपनी के टोटल बिजनेस को देखो तो इंडिया के ऑटो एंसिलरीज और पार्ट के मार्केट है, उसमें पैसेंजर व्हीकल का जो मार्केट है इंडिया का, उसमें ये 55 से लेकर 60% का मार्केट शेयर होल्ड करती है। कमर्शियल व्हीकल में 80 से लेकर 90% का मार्केट शेयर होल्ड करती है और ट्रैक्टर के मार्केट में 75 से लेकर 85% का मार्केट शेयर होल्ड करती है। And let me tell you, company की one of the biggest strength यही है कि इनकी शुरुआत से लेकर अभी तक जितनी भी जो कंपनीज है कंपनी के साथ एसोसिएट हुई है देयर क्लाइंट, इनका एक भी क्लाइंट इनको शिफ्ट करके दूसरी कंपनी के पास नहीं गया है, जो कि एक काफ़ी बड़ी बात है। और इसके अलावा अगर आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो जैसा कि हमें पता है कि पिछले कुछ क्वार्टर्स ने जो ब्लैक रॉक है उसने अपनी 13.50% का जो स्टेक है कंपनी में सेल किया था, पर वहीं अगर आप ये देखोगे कि इस स्टेक को बाय किसने किया तो एफ I Is ने अपनी काफ़ी बड़े लेवल पे इस कंपनी में शेयर होल्डिंग बढ़ाई थी, जो कि अराउंड 8.80% की थी ब्लैक रॉक के सेल करने से पहले, उसके बाद ही 24% के अराउंड हो गई। वहीं डी I Is के अगर आप शेयर होल्डिंग को देखोगे तो उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग को 16% से बढ़ा के 31% कर दिया। और इस कंपनी में आपको एक खास ध्यान रखने की जरूरत यह है कि आप इस कंपनी में तभी एंटर होने का सोचिएगा जब आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन एटलीस्ट 5 साल से ज़्यादा का हो, because इसकी काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंसी है वर्ल्ड की डेवलप्ड कंट्रीज पे, जो कि अभी रिसेशन से होकर गुजर रही है, तो उनका लाइन पे आना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है इस कंपनी की ग्रोथ के लिए। Now I am extremely sorry for this, but when I was recording this video हमारी लिस्ट का जो फिफ्थ स्टॉक था उसमें मुझे एक मेजर कंसर्न नजर आया और उस कंसर्न को फुलफिल करने के लिए ये जरूरी था कि मैं कंपनी के नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट देखूं इसीलिए मैंने उस स्टॉक को इस लिस्ट में ऐड नहीं किया है। But don't worry, I will compensate for this. मैंने इससे पहले एक और वीडियो बनाया था जिसमें आरबीआई की लेटेस्ट अनाउंसमेंट से किस तरह इंडिया का बैंकिंग और फिनटेक इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ओपन हो चुकी है और किस तरह इंडिया की one of the biggest fintech giant इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा के तेजी से ग्रो कर रही है। इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसको आप जाके चेक कर सकते हो। So thank you for watching this video. और अगर आपको रिलेटेड कोई भी स्टॉक जो हमने डिस्कस की वीडियो में उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो उसके आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।